Press the bell icon on the YouTube app to never miss a video from newslaundry.
नमस्कार, ये है newslaundry पॉडकास्ट और आप सुन रहे हैं एनएल चर्चा।
नमस्कार, मैं हूँ अतुल चौरसिया। आपका खर्चा, आपकी चर्चा हफ्ता दर हफ्ता। एक बार फिर से लेकर आए हम newslaundry का हिंदी पॉडकास्ट एनएल चर्चा। हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएं उससे पहले एक छोटी सी सूचना। इस बार की चर्चा के साथ ही आ, हमारे साथ एक ख़ास मेहमान हैं अनिल यादव, जो कि पहले भी आप इन्हें चर्चा में सुनते रहे हैं, तो आगे से चर्चा में आप इनको एक परमानेंट उपस्थिति के तौर पे पाएंगे। स्वागत है अनिल जी आपका।
धन्यवाद।
इसके अलावा हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार और टेलीविज़न के पत्रकार अनुरंजन झा हैं। अनुरंजन झा की अपनी एक पहचान टेलीविज़न पत्रकार में रही, के पत्रकारिता में रही है काफ़ी। हम पिछले पंद्रह बीस सालों से इनको लगातार देखते आए हैं। फिलहाल एक स्वतंत्र पत्रकार के तौर पे इनका अपना काम धाम जारी है। तो अनुरंजन जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
आ, साथ में हमारे newslaundry के कॉलमनिस्ट और स्तंभकार आनंद वर्धन है। आनंद, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
आ, अपनी चर्चा को हम आगे बढ़ाएं उससे पहले जल्दी से मैं आप लोगों को जो आज के विषय हैं उन विषयों की जानकारी दे देता हूं। एक विषय पिछले हफ्ते चर्चा में रहा, जो एक्स जस्टिस हैं जस्टिस मार्कंडेय काटजू, उनके एक पत्र से जुड़ा मामला है। उन्होंने एक लेख लिखा था, विशेषकर जुडिशरी के ऊपर था, और वो पत्र उन्होंने भारतीय मीडिया के कुछ समूहों को भेजा, लेकिन किसी ने उस पत्र को, उस, उस लेख को प्रकाशित नहीं किया। बाद में वह लेख प्रकाशित हुआ अमेरिका की एक वेबसाइट पे, और उसके बाद उस पूरे लेख के इर्द गिर्द एक विवाद और इंडियन मीडिया, जो भारतीय हमारा मीडिया है, उसके चरित्र पर, उसके उसके जो कार्यशैली है उसको लेकर काफ़ी सारे सवाल उठे हैं। खुद मार्कंडेय काटजू ने बहुत एक तीखा कमेंट किया है भारतीय मीडिया के ऊपर। इसके अलावा पिछले हफ्ते एक और बड़ा घटनाक्रम पश्चिम बंगाल में हुआ, जिसमें सीबीआई और बंगाल पुलिस के बीच में तलवारें खींची और ममता बनर्जी इस पूरे खेल में एक बार फिर से चर्चा में रही। इस पर भी हम चर्चा करेंगे। और साथ में एक और ख़बर ने इस बीच चर्चा बनाई जो कि राहुल गांधी से जुड़ी हुई थी। उन्होंने भाजपा के नेता और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के ऊपर संबंध में कुछ बयान जारी किए और उसको लेकर दोनों पार्टियों के बीच में वो विवाद का बहस मुद्दा बन गई। साथ में एक छोटी सी खबर आई है, इंडियन एक्सप्रेस की एक्सक्लूसिव खबर थी, जो कि बताती है कि असम में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने के बाद दो सौ इक्यावन से ज़्यादा जो देशद्रोह के, सेडिशन के चार्जेस हैं आरोप में लोगों के ऊपर मुकदमे दर्ज किए गए हैं। ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है, विशेषकर तब जबकि इस तरह के जो ड्रकोनियन कॉलोनियल कानून हैं उनको हटाने, उनको ख़त्म करने की उनकी प्रासंगिकता के ऊपर बहस छिड़ी हुई है, तब इसका इतने बड़े पैमाने पर उपयोग किस तरह के सवाल और किस तरह के संकट खड़ा करता है उस पर बात करेंगे। साथ में चूँकि अनुरंजन जी हमारे साथ हैं और उन्होंने अन्ना हजारे के पूरे आंदोलन और रामलीला मैदान के ऊपर एक किताब भी लिखी थी, तो उसी से जुड़ा एक मसला पिछले हफ्ते सामने आया। अन्ना हजारे ने एक बयान दिया कि किस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने अन्ना आंदोलन के दौरान उनका इस्तेमाल किया। और ये बयान आते ही अचानक से राजनीतिक सरगर्मी इतनी तेज़ी से बढ़ी कि वहाँ के मुख्यमंत्री जो महाराष्ट्र के हैं वो पहुँच जाते हैं, उनका अनशन समाप्त करवाते हैं, जूस पिलाते हैं और अन्ना संतुष्ट हो जाते हैं। तो ये जो अन्ना के संतुष्ट और असंतुष्ट होने के बीच की जो पूरी राजनीति है, इसको हम आ, समझने की कोशिश करेंगे। मेरे ख्याल से सबसे पहले जो मार्कंडेय काटजू ने बयान दिया उसी पर बात की जाए, क्योंकि मीडिया और हमारे अपने फ्रेटर्निटी से जुड़ा मसला है ये। तमाम इस तरह की बातें आती रही हैं जब हम देखा कि खबरें दबाई जाती हैं, खबरें छुपाई जाती हैं ये। और ये जो खबर थी जो कि मार्कंडेय काटजू ने लिखी, वो बेसिकली हमारे जो इस समय मुख्य न्यायाधीश हैं जस्टिस रंजन गोगोई, उनके से संबंधित थी, जिसमें उन्होंने कुछ सवाल उनके ऊपर किए थे। जाहिर सी बात है, एक सुप्रीम कोर्ट का पूर्व जज वर्तमान जज के बारे में कुछ सवाल कर रहा है, नहीं कर रहा है। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि जो हमारी चाहे रिपोर्टिंग या ओपिनियन की जो हमारी पूरी परिभाषा है, उसमें इस तरह की चीज़ों के लिए क्या कोई लाइन बधी हुई है कि हम इसको नहीं करेंगे या हम इसको ही करेंगे, या इसमें कोई खामी है, या उसको जो जिस तरह से भारतीय मीडिया ने डंप किया उसके लिए क्या लॉजिक क्या हो सकता है?
देखिए अतुल, अगर हम मौजूदा दौर में बात करें तो भारतीय मीडिया की स्थिति ना स्पष्ट दिखती है। पिछले कुछ सालों में ये साफ हुआ है और आम जनता भी इस बात को समझने लगी है कि भारतीय मीडिया पत्रकार की हैसियत में कम और पक्षकार की हैसियत में ज़्यादा दिखता है, क्योंकि वो बिल्कुल साफ दिखता है, या तो इस धड़े में खड़ा है या उस धड़े में खड़ा है। इस परिस्थिति में जब खबरें आती हैं, कोई ऐसी खबरें जो वाकई देश के लिए बहुत ज़रूरी हो, समाज के लिए ज़रूरी हो, तो ऐसे मुद्दों पर मीडिया बिल्कुल बचकाना हरकत करता है। और ये वैसी ही बात है। अगर काटजू ने कोई सवाल खड़े किए हैं, हालांकि कई सारे ऐसे मसलों पर काटजू बेवजह भी बोलते रहे हैं, वो खारिज भी किया जा सकता है, लेकिन उनकी ये बात इस तरीके से भी कही जा सकती थी कि काटजू के ये सवाल हैं, भाई सवाल आपके तो थे नहीं।
हाँ, उनको खारिज भी किया जा सकता।
काटजू ने चार सवाल अगर पूछे और किसी को कटघरे में खड़ा किया, एक सुप्रीम कोर्ट का जज है, इतना बड़ा आदमी है, उसके अपने पक्ष हैं और वो बेबाकी से अपनी राय रखते रहे हैं, आप उनकी राय से इत्तेफाक रखते हो या नहीं रखते हो, हमारा काम है बतौर पत्रकार इस बात को सामने लाना।
हम्म।
तो सामने लाने में अगर हम गुरेज करते हैं तो ये जाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं कुछ अनकहा दबाव है, गड़बड़ है, जो बातें हैं, और वो वो अब समाज को धीरे धीरे समझ में भी आने लगा और समझना भी चाहिए।
गड़बड़ गड़बड़ है हाँ। हम्म। और ऐसा भी नहीं है कि इसको मतलब आ, कोई तरीका नहीं था। अगर जस्टिस काटजू ने, हम मैं कह रहा हूँ कि अगर एक वाइल्ड एलिगेशन भी है तो उस एलिगेशन को कोरेबोरेट करने के लिए जस्टिस जो सीजेआई हैं उनके ऑफिस में कुछ सवाल भेजे जा सकते थे मीडिया हाउसेस के कि एक जस्टिस इस तरह के आरोप लगा रहे हैं, आपका क्या कहना है, और एक बैलेंस्ड रिपोर्ट भी की जा सकती थी कि ये कुछ सवाल इन्होंने उठाए और उसके बारे में उनका ये कहना है। कोई और तरीका हो सकता था बजाय इसके कि एकदम से दबा दिया जाए। अनिल?
तरीका तो बिल्कुल हो सकता था, और ये तरीके हम देखते हैं जब भूत प्रेत अंधविश्वास की खबरें चलाई जाती हैं, या जब हम देखते हैं कि जब नेताओं के बेसलेस किस्म के एलिगेशंस चलाए जाते हैं और खुद अपने ऑब्जर्वेशंस मीडिया चलाता है, कि जैसे मुझे याद है कि जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने थे तो उनके प्रधानमंत्री बनने से चैनल दिखा रहे थे कि पाकिस्तान के पसीने छूट गए, चीन थर्रा गया, <laughs> अमेरिका कांप गया। तो तब मीडिया को किसी से वर्जन लेने की ज़रूरत नहीं थी। तब मीडिया ने चीन के प्रधानमंत्री से नहीं पूछा कि क्या आप कांप रहे हैं, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री से नहीं पूछा कि आपको पसीना आ रहा है।
कहाँ पर हैं?
लेकिन जब सचमुच के मुद्दे आते हैं तब मीडिया को सांप सूंघ जाता है। और मैं इसको इस तरह से देखता हूँ कि ये बहुत सही जगह है मीडिया के बारे में बात करने की।
हम्म।
जैसा कि मैं जस्टिस काटजू को एक रिबेल और एक मास इंटेलेक्चुअल के रूप में देखता हूँ, क्योंकि हमारे जो ज़्यादातर इंटेलेक्चुअल हैं वो बहुत सुविधा के इंटेलेक्चुअल हैं और वो सुविधाजनक सत्य ही बोलते हैं, और काटजू असुविधाजनक सत्य बोलते हैं, इसलिए मैं उनको रिबेल मानता हूँ।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये वो एक जगह देते हैं, जैसे हम जब मीडिया पे बात करते हैं तो सारी बातचीत पत्रकारों, एंकर्स और रिपोर्टर्स के इर्द गिर्द आके ख़त्म हो जाती है कि वो आ, सही नहीं दिखाते, वो चोर हैं, वो दलाल हैं, वो उनको समझ नहीं है भारतीय समाज की।
ठीक बात।
लेकिन ये प्रकरण दिखाता है कि जो रिपोर्टर है, जो एंकर है, वो जस्ट टूल है, जिसका इस्तेमाल मीडिया के मालिक, जिनका अरबों रुपया, करोड़ों रुपया मीडिया हाउसेज में लगा हुआ है, वो अपने वेस्टेड इंटरेस्ट के लिए कैसे अपने पत्रकारों का, जो एक मामूली सा पुर्जा है, कर्मचारी है, उसका इस्तेमाल करते हैं।
हम्म।
जस्टिस काटजू की ने जो कहा, वो मीडिया मालिक नहीं दिखाना चाहते थे, मीडिया बैरेंस नहीं दिखाना चाहते थे। वो इसलिए नहीं दिखाना चाहते थे कि उनका बहुत कुछ स्टेक पे लगा हुआ है, क्योंकि जो जिस तरह से वो मोदी गवर्नमेंट की झूठी उपलब्धियों को, व्यक्तित्व के झूठे महिमा मंडन में अपनी सारी एनर्जी लगा रहे हैं और उसके बदले वो जो फ़ायदे ले रहे हैं, तो ये स्पष्ट है वो क्या वो एक असुविधाजनक स्थिति में फंसते।
स्टेक पे लगा हम्म। उसको सूट नहीं करता फिर इस तरह की कहानियाँ।
वो एक तरह से काटजू ने गलत नहीं कहा कि उनको कहा गया था रेंगने के लिए। आडवाणी को कोट करते हुए कहा कि इमरजेंसी के दौर में मीडिया को इंदिरा गांधी ने सिर्फ झुकने के लिए कहा था, लेकिन वो रेंगने लगे।
हम्म। ठीक बात।
तो यहाँ भी ठीक है, आप सरकार का गुणगान कर रहे हैं, मोदी का महिमा मंडन कर रहे हैं, लेकिन अभी भी आपके पास स्पेस है कि आप काटजू को कोट करते हुए कि ये हमारा नहीं काटजू का कहना है, आप ये चला तो सकते ही थे, पूछ तो सकते ही थे, लेकिन वो स्वामी भक्ति के अतिरेक में उन्होंने ऐसा नहीं किया।
हम्म। ठीक बात। हम्म।
और यही असली जगह है जहां मीडिया पे बहस होनी चाहिए, ना कि पत्रकारों पे बहस होनी चाहिए।
ठीक बात। जो अनिल ने बात कही कि मीडिया पर बहस होनी चाहिए, आनंद वहीं से शुरुआत कर सकते हैं हम अपनी आपको इस बहस में शामिल कर सकते हैं कि इसके बावजूद एक ऐसा डेमोक्रेटिक स्पेस बन गया है जो टेक्नोलॉजी ने दिया है कि यहाँ नहीं तो इंडिका न्यूज़ अमेरिका का छाप देगा। तो खबर तो फिर भी आप नहीं दबा पाएँगे। उस प्रक्रिया में केवल और केवल मीडिया जो है, देश का मीडिया, जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी तीसरे देश की मीडिया से ज़्यादा, वो एक्सपोज हो रहा है बस। और खबरें रुक नहीं सकती हैं, ठीक है, उसका इम्पैक्ट का लेवल ऊँचा नीचा हो सकता है।
जी मतलब प्रौद्योगिकी ने अब जो समाचार संसार है उसको इस तरह से पुनर्परिभाषित कर दिया है कि अब वो खबर अब दबेगी नहीं। आज से 20-30 साल पहले जब प्रिंट का ही बोलबाला था तो हो सकता है कि कुछ समूहों में इसकी चर्चा होती और आगे नहीं होती, लेकिन अब तो फेसबुक वगैरह से ये जो कहीं भी अब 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 इंटरनेट का जो पेनिट्रेशन है उसको अब ये कहीं भी ये खबर चली गई होगी।
हम्म।
प्रभाव इस खबर का अगर मुख्य धारा की मीडिया भी इसे प्रकाशित करती या प्रसारित करती तो इस खबर का प्रभाव की भी सीमा थी, क्योंकि काटजू को जैसा कि इन्होंने कहा कि खेमों में बटी मीडिया अपने सुविधा अनुसार उनके बयानों को इस्तेमाल करती है।
इस्तेमाल करते
जो जिसके की सुविधा में आया वो उसको हाईलाइट करेगी, कोई दबाएगी, कोई ये तो तो और काटजू भी शायद इस बात को समझते हैं तो मसाला देते रहते हैं कुछ कुछ।
हम्म।
तो ये है। दूसरी बात है कि इससे जुड़ी बाकी चीज़ें हैं वो अटकलबाजी और स्पेकुलेशन पर आधारित हैं, तो उसमें नहीं जाया जाए कि हाँ, क्योंकि कि गोगोई साहब की नियुक्ति मुख्य न्यायाधीश के तौर पे ये तय थी, वो सबसे सीनियर मोस्ट थे।
नहीं उसमें तो हमने बात ही नहीं किया कि उन्होंने क्या लिखा है क्या नहीं। बात यह है कि उनके आरोपों के हम्म। बिल्कुल ठीक बात।
और यहाँ तक की बात ये हो रही थी जब तथाकथित क्रांतिकारी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था जजों ने, हाँ, तब बातचीत ये हो रही थी कि अब गोगोई को तो बनना है, कहीं इनको नहीं बनने दिया जाएगा क्या, रोक न दे, तो वो निर्धारित था, वो उससे जुड़ा हुआ नहीं।
<laughs> गोगोई भी थे उसमें शामिल। सरकार रोक न दे।
और सगे संबंधियों का भ्रष्टाचार में लिप्त होना ये भी नई बात नहीं है।
हम्म।
अगर और तो ये भी
हाँ नई बात तो नहीं है लेकिन इससे बहुत सारी चीज़ें प्रभावित हो जाती है ना। आप जीवन भर चीफ जस्टिस नहीं रहते या चीफ जस्टिस बार बार नहीं बनते हैं। एक बार बनते हैं वही टाइम कॉम्प्रोमाइज हो जाता है।
हाँ, तो मैं कह रहा हूँ कि बा, बाकी चीज़ें जो है अटकलबाजी के दायरे में है वो भी अपने अपने खेमों में बटी अटकलबाजी होगी कि।
हम्म। ठीक बात।
नहीं, मुझे लगता है इसका सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि सिर्फ एक पोर्टल, विदेशी पोर्टल इंडिका, इंडिका से जो खबर आई, सूचना बनकर रह गई ये बात।
हाँ। हाँ। हाँ।
अदरवाइज अगर इसको हमारे, हमारा मीडिया इसको दिखाता, इसको प्रसारित करता, तो जुडिशरी पे एक बड़ी बहस की शुरुआत हो सकती थी, जो कि बहुत ज़रूरी है।
हम्म। शुरुआत हो सकती थी।
हमारे यहाँ आमतौर पे अब तक मीडिया का अप्रोच ये रहा है कि जुडिशरी से जुड़े मुद्दों से वो भागता रहा है, उसको लगता रहा है कि लिबल हो जाएगा, कंटेम्प्ट हो जाएगा, मुकदमा चल जाएगा।
छूता ही नहीं है।
लेकिन अब एक ऐसी स्थिति है कि खुद जुडिशरी के चार जज आते हैं और अपील करते हैं कि हम जनता की अदालत में आए हैं कि देख लिया जाए कि कॉलेजियम में क्या हो रहा है, रोस्टर में क्या हो रहा है, सरकार किस तरह से हमको प्रभावित कर रही है।
मीडिया में अंदर क्या हो रहा है?
तो जुडिशरी पे बहस की ज़रूरत है, न कि उससे डरने की।
वो अब वो चांस खत्म हो गया अनुरंजन जी।
वो मौका हमने गंवा दिया।
लेकिन उसमें हुआ क्या ना, जैसे जो अनिल जी बात कह रहे हैं या आप वर्धन जी, आनंद जी जो बात कह रहे थे, उसमें क्या है कि जिस बातों को लेकर के जिन मुद्दों को लेकर के ये चार जज आए थे और आकर के विरोध कर रहे थे उसमें गोगोई शांत बैठे थे लेकिन मुद्दा वही था।
आनंद जी।
और जब इनके जब इनकी कुर्सी आई जब इनके पास ये आया
बिल्कुल।
बिल्कुल।
सारा अधिकार तो ये भी वही कर रहे हैं।
हाँ मतलब जिन जिन चीज़ों से बदलाव के लिए क्रांति कर रहे थे।
जिन चीज़ों से बदलाव की बात क्रांति की बात करते थे वही बातें हो रही। तो सवाल खड़े होते हैं।
हम्म।
अन्यथा अच्छा आप बिल्कुल कह रहे हैं जुडिशरी पे चर्चा होनी चाहिए लेकिन क्या है कि हम शुरू से पढ़ते आए हैं लोकतंत्र के चार स्तंभ चार स्तंभ चार स्तंभ। अब हर स्तंभ अगर बिल्कुल वो लंगड़े की तरफ़ होने लगेगा टूटने लगेगा खराब होने लगेगा तो एक क्या है ना कि जनमानस का विश्वास भरोसा टूटता है।
और भरोसा जो है। हम्म।
तो मैं मैं इस मेरा व्यक्तिगत मानना है अतुल इस बात पे कि बहुत सारी चीज़ों में खासकर एक जुडिशरी क्योंकि जैसे आपने कहा कि मीडिया दलाल है ये है वो है तमाम तमाम बातें होती हैं। अब जुडिशरी को लेकर के भी होती हैं दबे दबी जबान होती है। लेकिन मेरा ये व्यक्तिगत मानना है कि जुडिशरी पे चर्चा होनी चाहिए लेकिन वो चर्चा एक सीमित दायरे में होनी चाहिए।
और बहुत ठोस और गंभीर तरीके से होनी चाहिए।
ये बहुत ठोस और गंभीर तरीके से होनी चाहिए क्योंकि हाँ क्योंकि क्या है कि अब कि, किसी भी हाँ किसी भी बात पर हम कहते हैं कि भाई हम कोर्ट में देख लेंगे।
हाँ सड़क छाप ऐसे चलते फिरते नहीं होनी चाहिए। संस्थान की प्रतिष्ठा दांव पे है।
हम आम चाल आम बोलचाल की भाषा में दिन में अगर पाँच बार लड़ाई हो जाए तो पाँच बार की पाँच बार हम बोलेंगे अच्छा तुमको कोर्ट में देख लेंगे। वो भरोसा नहीं टूटना चाहिए।
एक संस्थान की जो अपनी गरिमा वो बनाए रखते हुए इस पर कितनी गंभीर और कितनी ठोस बहस हो बजाय इसके कि हम चलते फिरते सड़क पे।
बात बातें हो सकती हैं।
ये वैसे ही मौका था इसमें कुछ लोग अगर मीडिया उतना गंभीरता से इंटरवेंशन करता है इसी बहाने काटजू बहाने तो शायद उस दिशा में बढ़ा जा सकता था।
बिल्कुल।
और हाँ
इसमें प्रिंट की भूमिका ज़्यादा हो सकती थी क्योंकि टेलीविज़न पे मेरा अभी भी मानना है कि टेलीविज़न अभी भी गंभीर है नहीं।
उस तरह से बहस नहीं हो।
बिल्कुल बिल्कुल ट्रिविलाइज करता है चीज़ों को।
आनंद मेरे ख्याल से ये एक ज़रूरी बहस थी या बातचीत थी जिस पर कि इस हफ़्ते ज़्यादा चर्चा भी नहीं हुई, लेकिन एक महत्वपूर्ण बहस छूट गई पीछे। तो इस पर बातचीत इसलिए भी यहाँ करना ज़रूरी था। हम अपने अगले विषय की तरफ़ बढ़ रहे हैं जो कि सीबीआई से जुड़ा मामला है। सीबीआई ने जो कोलकाता के पुलिस प्रमुख हैं राजीव कुमार, उनके यहाँ छापा मारा और उसके जवाब में पुलिस ने बंगाल की उनको सीबीआई के जो सारे अधिकारी थे उनको ही गिरफ़्तार कर लिया। तो ये अपने आप में एक अजीब सी स्थिति है। अब ये भारतीय जनता पार्टी के पर्सपेक्टिव से आ रहा है कि वहाँ पे एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है। तृणमूल की तरफ़ से आ रहा है कि ये लोकतांत लोकतांत्रिक एक वो स्पेस की हत्या की जा रही है और इंटिमिडेट किया जा रहा है और उसके जवाब में वो सत्याग्रह पर बैठ गई। एक और अजीब सी स्थिति हुई कि साथ में राजीव कुमार भी बैठ गए सत्याग्रह पे। तो एक पुलिस अधिकारी का इस तरह से बैठ जाना आनंद मैं आपसे शुरू करना चाहूँगा कि क्या बताता है? मतलब पूरा जो सिस्टम है उसमें राजनीति और ब्यूरोक्रेसी का आपस में घालमेल हो गया है या वो एकदम से जो पार्टनर इन क्राइम वाली सिचुएशन हो गई है?
देखिए जितनी भी अखिल भारतीय सेवाएँ हैं जैसे भारतीय पुलिस सेवा हो भारतीय हम्म। प्रशासनिक सेवा हो तो थेरेटिकल स्तर पर ये सभी जो है आचार संहिता नियम उन्नीस सौ अड़सठ से हैं जुड़ी हैं जिसमें कि उनको न्यूट्रलिटी की एक सिद्धांतों को हम्म। का पालन करते रहना है। लेकिन ये थ्योरेटिकल जो वो पुलिस अधिकार पहले क्या है कि जो राजनीतिक वर्ग है और ब्यूरोक्रेसी दोनों का अलाइनमेंट था। अब दोनों और क्योंकि जो शक्तिशाली पार्टी एक मात्र कांग्रेस थी। अब अब कई है कि राज्य स्तर पे हाइपर लोकलाइजेशन है पॉलिटिक्स का तो कई नेताओं से कई ये से ये सब अपने अपने समीकरण अधिकारियों के रहते हैं।
हम्म।
जातीय खेमों में भी अधिकारी भी बटे हुए हैं राजनीतिक खेमे में तो बटे भी बटे ही हुए हैं मतलब पार्टियों के। तो वो सब कोई नई बात नहीं है।
हम्म।
उन्नीस सौ अठहत्तर से लेके इक्यासी तक जो पुलिस आयोग बनी सबसे ज़्यादा राजनीतिकरण पुलिस का इसलिए दिखता है क्योंकि जो कोअर्सिव ऑर्गन है स्टेट का वो जो रोज़मर्रा के जीवन में लोगों को राज्य का अंग दिखता है वो पुलिस दिखती है।
हाँ।
तो उसका सबसे ज़्यादा राजनीतिकरण दिखता है कि तो अठहत्तर से इक्यासी तक पुलिस आयोग उसके बाद सोली सोराबजी कमेटी वगैरह सबने कई तरह के इसमें सुधारों की बात की है। तो वो बैठना तो सही नहीं है लेकिन ये ये भी है कि अनप्रेसिडेंटेड नहीं है।
हम्म।
पहले भी हुआ है संतानवे में जब लालू जी को गिरफ़्तार करने सीबीआई गई तो उस समय DGP S K Saxena chief secretary BP Verma वगैरह ने इनकार कर दिया था और सीबीआई को आर्मी आर्मी का सपोर्ट लेने के लिए हाई पहले तो आर्मी को चिट्ठी लिखी फिर हाई फिर सीबीआई कोर्ट गए।
कोर्ट में गए।
तो ये सब अनप्रेसिडेंटेड कोई नहीं है। ये सब लेकिन अभी इसका होना अभी बहुत कुछ एक महीनों में एक महीने में बहुत कुछ इस तरह का उठ पटा।
हम्म। हाँ।
ये तो हो गई प्रशासनिक स्तर पे लेकिन दूसरा है कि इन सबको एक है कि राजनीतिक जो दाव पेच है उसमें भी देखा जाना चाहिए कि ममता एक बंगाली प्राइड का बंगाली जो गरिमा बंगाल की गरिमा अस्मिता की बात लेकर निकलेंगी।
ठीक बात। हम्म। अस्मिता।
सरकार का होगा कि विपक्ष के प्रमुख नेताओं को डिस्क्रेडिट करना कि ये जो हैं ये भ्रष्टाचार में सब लिप्त हैं वो तो उस उसको एक पैटर्न के तौर पे वो अखिलेश यादव पे माइनिंग को लेकर हो या इन इनको लेकर हो या, या, या तो ये ऐसे करके ये ये एक दूसरे में भी देखा जा सकता है लेकिन इसकी सेल्फ लाइफ इस इस स्टोरी की बहुत नहीं है अब अब ख़त्म हुआ।
ठीक बात है। हम्म। मायावती का भी मामला है, लालू यादव का भी मामला है। देखा जा सकता हम्म। पर एक चीज़ है इसमें इसको उस पर्सपेक्टिव से ज़रूर देखा जाना चाहिए कि जो केंद्र सरकार के जो टाइमिंग है या सीबीआई के जो कार्रवाई की टाइमिंग है, ये तो एक महत्वपूर्ण मुद्दा ही है। दूसरा, एक हफ़्ते पहले ममता ने जिस तरह की गोलबंदी की अपोजिशन की इतनी बड़ी, उस चीज़ ने भी कहीं ना कहीं एक एक पैनिक पैदा किया है जो अभी जो केंद्र का रूलिंग जो डिस्पेंसेशन है?
देखिए, केंद्र की सरकार जिस धड़े पे भी जिस तरीके से चल रही है, चुनाव नज़दीक है, अब चुनाव बिल्कुल सर पे है और उसके बाद जो उनकी पार्टी के प्रवक्ता जिस तरीके से बार बार ये कहते हैं कि वो स्लग ओवर के सिक्सेस लगा रहे हैं, तो ये सब उनके खाते में ये एक तरीके से छक्का है, वो जो वो मार रहे हैं।
हम्म।
अब वो नो बॉल पे मार रहे हैं या या उस वो बाउंड्री पे कैच हो जा रहे हैं, ये तो ये नहीं पता है, ये ये बाद में पता चलेगा।
हाँ। ये नहीं पता है किसे ये बाद में पता चलेगा हाँ। ठीक बात।
लेकिन हो ये रहा है कि जिस कदर से भारतीय जनता पार्टी की मौजूदा सरकार पिछले कुछ समय में एक्टिव हुई है, खासकर विपक्षी पार्टियों को लेकर के, जो काम उसको पहले करना चाहिए था, चार पाँच भाई पाँच साल आप सत्ता में रहे और आप आने के बाद जिन आधार पे आप आए, आप करप्शन बड़ा मुद्दा बना करके ही आप सत्ता में आए थे।
लोकपाल की बात करके आए।
आप लोकपाल की बात करके आए, ठीक है, टू जी स्कैम की बात आपने पूरे पाँच साल की और उसके करने के बाद आप आए, वो ज़ीरो हो गया, वो स्कैम ही नहीं निकला, वो कोर्ट का मसला है, तो बावजूद इसके करप्शन देश में है, ये तो सबको मालूम है, लेकिन आपने उस पाँच सालों में कुछ किया नहीं करप्शन को लेकर के, और फिर अचानक आप आकर के, मेरा ये मानना है कि आप किसी भी करप्शन का विरोध कर रहे हैं और करप्शन को लेकर के अगर आप कोई प्रशासनिक कार्रवाई कर रहे हैं, आपको करना चाहिए, लेकिन उसके नियम कायदे कानून तय हैं।
वो कोर्ट का मसला है।
जो ममता वाला इंसिडेंट है तो वो आप बिल्कुल आसान, सिर्फ करप्शन के खिलाफ की कार्रवाई नहीं है।
हम्म हम्म।
आपने बिल्कुल सही कहा कि जिस तरीके से ममता गोलबंदी कर रही है, वो नज़र है सब सब क्योंकि कि भाई ये विपक्ष एकजुट हो जाएगा तो नुकसान होगा। हुआ ये कि आप देखिए, योगी आदित्यनाथ को उसने आने से मना कर दिया, भाई आप नहीं आएंगे, आपकी हेलीकॉप्टर आपका लैंड नहीं करेगा।
नहीं करेगा।
अब इन्होंने कहा कि अच्छा, आप हमारे इतने बड़े हिंदूवादी मुख्यमंत्री को आप अपने प्रदेश में आने नहीं देंगे, ठीक है, हम आपको दिखाते हैं। और जो कार्रवाई कानूनन कुछ दिनों बाद होनी चाहिए थी, आपके पूरे आधार पे होनी चाहिए थी, आपने आनन फानन में भेज दिया। कोर्ट ने क्या कहा, जब मामला कोर्ट में गया, सुप्रीम कोर्ट ने क्या, सुप्रीम कोर्ट ने तो बाकायदा ये भी कहा कि आप 40 लोगों को लेकर के थोड़ी पहुंच जाएंगे, आप, आप हमला करने गए हैं, आप इस तरीके से एक्ट नहीं कर सकते।
हम्म चीफ है वो भी।
हालांकि कार्रवाई तो होनी चाहिए थी, आप अगर कोई एक, एक पुलिस कमिश्नर है और वो आरोपी नहीं है, अभी तक वो आरोपी नहीं है, आप जिस 160 के बयान लेने आप जो जा रहे हैं, आपसे बातचीत करनी है, बातचीत में अगर वो कुछ शक आपको पैदा होता है और उसके बाद जब उस पर आरोप साबित होते हैं, तब आप उनकी गिरफ्तारी की बात कर सकते हैं।
आरोपी नहीं है। पूछना है आपको बातचीत अभी बयान लेना है।
हालांकि पुलिस कमिश्नर को भी डरना नहीं चाहिए था गिरफ्तारी से, लेकिन वो 40 लोगों का जो महकमा गया तो, और जो नरेंद्र मोदी की सरकार को लेकर के एक धारणा, ईगो की लड़ाई है और एक धारणा बनी है ना कि ये कुछ भी कर सकते हैं, तो ये कुछ भी कर सकते हैं कि धारणा में ना ये, ये नुकसान इनको ये लगा, उनको उसको डर हुआ होगा कि अरे ये तो गिरफ्तार भी कर सकती है पुलिस, तो ये एक मामला आया और फिर ये पूरा ड्रामा हुआ।
और दोहरा एक ईगो की भी लड़ाई चल रही होगी। कर सकते हैं। उसको दिखाने की भी एक नीयत होगी उनकी।
आनंद जी ठीक कह रहे थे, बावजूद मेरा ये मानना है कि पुलिस कमिश्नर को उस धरने पे नहीं जाना चाहिए था।
नहीं जाना चाहिए था। ठीक बात। अनिल, आपको मैं इस बहस में शामिल करना चाह रहा था। इतने के बाद भी कि आप चार साल तक कुछ नहीं करते, पाँचवें साल में अचानक से आप क्रूसेडर बन जाते हैं कि मैं तो करप्शन ख़त्म करने के लिए ही आया था। तो पब्लिक के बीच में इन चीज़ों की समझ नहीं है कि वो उसके बावजूद भी उनको इतनी हिम्मत मिल जाती है कि वो आखिरी टाइम में सीबीआई लगा देंगे किसी के पीछे ये वो और वो सामने वाला डिस्क्रेडिट हो जाएगा या आपको उसका पॉलिटिकल माइलेज मिल जाएगा। ये जो भरोसा है पॉलिटिकल क्लास में उसकी मतलब वजहों को के ऊपर भी हमें मुझे थोड़ा सा बात करनी चाहिए। पब्लिक क्यों इन चीज़ों को नहीं समझ पाती आम जनता?
देखिए, आम जनता इसको खूब समझती है। आम जनता इस बात को बहुत अच्छी तरह से समझती है कि पुलिस हो, सीबीआई हो या और भी जो दूसरी इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, जिसकी सरकार होती है वो इनका अपने पक्ष में अपने निहित स्वार्थों के लिए बड़े आराम से इस्तेमाल करते हैं। समरथ को नहीं दोष गोसाई पब्लिक बहुत अच्छे से जानती है। और इस मामले में भी यही हो रहा है। जैसे अभी आनंद ने उसकी बात उठाई पुलिस के पॉलिटिकलाइजेशन की, तो मैं तो कहूँगा कि पिछले पाँच साल में हमने पहली बार देखा कि सेना का पॉलिटिकलाइजेशन देखा। सर्जिकल स्ट्राइक जैसा रूटीन काम जिसको गोपनीय रखा जाता था, उस पर उसको पॉलिटिकलाइज किया गया, इनकैश करने की कोशिश की गई, उसको एक पॉलिटिकल प्रोग्राम के रूप में सर्जिकल स्ट्राइक दिवस पूरे देश में मनाया गया।
उसका पोलिटिकाइज पोलिटिसाइजेशन दिवस मनाया गया।
सेनाध्यक्ष को प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए कहा गया और वो राजनीतिक बयान देते हुए नजर आए। तो पॉलिटिकलाइजेशन की बात अलग, तो जनता इस बात को समझती है। लेकिन इसमें क्या हो रहा था, अचानक जो हुआ है कि जो राजनीतिक विरोधी हैं, जो विपक्ष है, उसके साथ एक करीब करीब ब्लैकमेल जैसी स्थिति केंद्र सरकार ने पैदा की कि अगर आप चुप नहीं रहते, अगर आप हमारे खिलाफ बोलते हैं, हमारे खिलाफ चुनाव में ऐसी स्थितियाँ पैदा करते हैं कि सैबोटाज हो, तो हम आपको दंडित करेंगे, आपके आर्थिक स्रोतों को ख़त्म करेंगे और आपकी क्रेडिबिलिटी को नष्ट करेंगे। इस बात को ममता ने भांपा। इस मामले का जी, इस मामले का महत्व कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है, इस मामले का महत्व पॉलिटिकल है।
लालू यादव लालू यादव भी यही कर रहे थे और जो
ममता बनर्जी ने दिखाया कि मोदी आप होंगे प्रधानमंत्री, आप होंगे पावरफुल, लेकिन बंगाल के प्रमाइसेस में हम आपकी अथॉरिटी को नहीं मानते। और इस मौके पे जबकि चार साल विपक्ष बहुत ही कमज़ोर हालत में रहा है, नहीं बोलता रहा है और कहीं से कोई, तो ममता बनर्जी ने चुनौती देने का काम किया है और इस तरह से माइलेज लिया है।
कमज़ोर रहा।
और जनता में भी ये मैसेज गया कि कम से कम एक स्टेट ऐसा है, हालाँकि इससे पहले चंद्रबाबू नायडू भी ऐसा कर चुके हैं, कम से कम एक दो जगहें ऐसी हैं जहां वो मोदी की नहीं चलती। इस तरह का मैसेज देने की कोशिश की ममता ने, वो कामयाब रही।
हम्म। हम्म।
और इसका महत्व कॉन्स्टिट्यूशनल से ज़्यादा पॉलिटिकल है, क्योंकि ये जो कुछ भी हो रहा है दो हज़ार उन्नीस के चुनाव के मद्देनज़र हो रहा है।
मद्देनजर हो रहा है। ठीक बात अनुरंजन जी कुछ कहना चाह रहे हैं।
बिल्कुल आ, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं इसी को आगे आगे बढ़ाऊँगा अनिल जी की बात को कि ये 2019 के चुनाव को लेकर के ही हो रहा है।
हम्म।
हालाँकि संवैधानिक तौर पर ये भी मैसेज नहीं जाना चाहिए कि आप केंद्र की सरकार को बिल्कुल डिफेम कर रहे हैं और उसकी उसके अधिकार क्षेत्र में आप दखलंदाजी कर रहे हैं या देश का लोकतंत्र या कॉन्स्टिट्यूशन आप खिलवाड़ उसके साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। ये मैसेज भी पब्लिक में नहीं जाना चाहिए।
हम्म।
लेकिन चूँकि सबको ये मालूम है कि 2019 के चुनाव को लेकर के ही ये सारी प्रक्रिया अपनाई जा रही है इसमें हुआ ये कि पिछले दिनों जो सीबीआई के दो बड़े अधिकारियों ने जो लड़ाई
हाँ।
हाँ हाँ
की
हम्म।
हाँ हाँ।
उसके उसका लाभ लिया ममता ने। उन्होंने कहा कि भाई तुम तो पहले करप्ट हो
हम्म।
डिस्क्रेडिट है मामला।
तुम डिस्क्रेडिट हो तुम अच्छा हुआ ये कि उसके बाद उसको ऐसी उसकी मतलब आप शब्दों में कड़े शब्दों में कहें तो उसकी ऐसी मिट्टी पलीत करी कि सीबीआई का डर जो एक था उस डर को पहली बार ममता ने उस उसको भेद दिया कि भैया देखो तुम पहले से करप्ट हो तुम आपस में लड़ रहे हो तुम्हारी तो अपनी ही कोई तुम्हारा वजूद ठीक नहीं है।
हम्म। मिट्टी पलीद कर दी। हम्म। रिमूव कर दिया।
इसलिए अगर वो नहीं लड़े होते आप सोचिए कि सीबीआई सीबीआई का गठन से लेकर देखिए सीबीआई का गठन जब हुआ तो वो दिल्ली यूनियन टेरिटरी को पहले ध्यान में रख के हुआ फिर उसको अधिकार अदर स्टेट्स में दी।
हम्म। अदर स्टेट में भी
अच्छा वहाँ भी क्या है कि आप उसके उन स्टेट्स के पुलिस ऑफिशियल्स और जो भी कुछ उनके दायरे हैं उसके साथ आप एक कोऑर्डिनेशन भी करेंगे ऐसी भी बातें हैं। लेकिन चंद्रबाबू नायडू ने सबसे पहले मना किया उसके बाद ममता ने मना किया और ममता का मना करना तो उस पर मुहर लगाता है कि आपके अंदर जो बुराइयाँ आई हैं उस बुराइयों से हम आपको महत्व नहीं देते।
नहीं देंगे। ठीक बात। आनंद और कुछ सीबीआई वाले मसले पर?
मसला है कि अब इसमें ये जो भिड़ंत है इसमें राजनीतिक लाभ किसको मिला है वो स्पष्ट नहीं है।
हम्म। हम्म।
वो स्पष्ट नहीं है।
हाँ वो तो भी टाइम लगेगा सामने आने में।
हाँ तो इसमें सीबीआई की विश्वसनीयता क्या है उससे यह इसमें राजनीतिक लाभ हानि प्रभावित नहीं होगी क्योंकि एक है कि बंगाल की आंतरिक राजनीति में जो पिछले तीन दशकों से रही है वो एक मोनोपोली की रही है जो वामपंथ के बाद ममता का आना तो वो कोई भी विपक्षी पार्टी बर्दाश्त नहीं कर सकती है।
हम्म।
भाजपा का बंगाल में सेंध करना भी उस छटपटाहट का है कि इसको हाँ उभरने से पहले दबाओ।
दबाना है। हम्म। हाँ खैर लेकिन एक राजनीतिक इसके वो लिहाज से देखा जाए तो हेलीकॉप्टर ना उतरने देना उनको आने नहीं देना ये सब उनको एक तरह से उनको रेलेवेंस देना या उनकी महत्ता को बढ़ाना ही है।
ये भी और ममता का ममता का ममता का जो और
मतलब ये पॉलिटिकली मुझे लग रहा है कि कमज़ोर कदम है।
ये
बिल्कुल बिल्कुल।
और ममता बंगाल में मीडिया के प्रति भी ममता का जो रवैया रहा है वो काफ़ी मतलब गैर लोक लोकतांत्रिक रहा है।
बहुत कमज़ोर कदम है।
काफ़ी काफ़ी मीडिया कर्मियों को बहुत बहुत चीज़ों में हमला भी हुआ है बहुत, बहुत ऐसे प्रकरण हैं और
हाँ। हाँ। हम्म।
सोशल मीडिया पे लिखने पे उन्होंने जेल कर दिया और अब आप लोकतंत्र की बात करते हैं।
हाँ हाँ जेल किया है।
देखिए हो, होना ये चाहिए था ना अच्छा क्या है जिस स्कैम की बात हो रही है शारदा स्कैम की जो बात हो रही है उस स्कैम के बड़े बड़े लोग तो आज भारतीय जनता पार्टी में हैं।
पार्टी में।
तो आपको तो सबसे पहले ममता को प्ले अप करने में थोड़ा अलग तरीका अपनाना चाहिए था कि भैया
बिल्कुल बिल्कुल।
अगला हाँ।
जो सबसे बड़ा करप्ट आदमी है उसको तो उठा के आपने अपने पार्टी में रख लिया।
वो कहाँ है अब? हम्म।
उधर नहीं जाकर के आप अगर आम चीज़ों पर आप विरोध करेंगे।
पब्लिक पोस्चरिंग में इस तरह के और बड़े फ्लिम्जी ग्राउंड है, जैसे अमित शाह के नहीं आने के बाद कि वो स्वाइन फ्लू लेके आ रहा था, इस तरह के बयानबाजियों से मुझे नहीं लगता कि कोई पॉलिटिकल गेन लॉन्ग टर्म में इस तरह का हो रहा है।
इस
उल्टे मतलब हँसी का जो पात्र बन जाने वाली बात होगी वो अब कितना मे बी ममता और ये लोग बहुत मज़े हुए पॉलिटिशियन है तो उनको दिख रहा होगा नफा नुकसान।
देखिए देखिए एक कहावत है हिंदी में कि मीठा मीठा गप कड़वा कड़वा थू। तो इस समय सारी पॉलिटिकल पार्टीज़, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, कांग्रेस हो, चाहे छोटी पार्टियाँ हो, जहाँ उनको मौका लगता है, सारी संस्थाओं का, सारे नियमों का, सारे कानूनों का दुरुपयोग करती हैं।
इस्तेमाल कर ले धज्जी उड़ा।
जब वे फंसती हैं तब तो संविधान, न्याय, लोकतंत्र की दुहाई देने लगती हैं।
ठीक बात।
तो इससे अल्टीमेटली जो नुकसान हो रहा है वो क्रेडिबिलिटी का और लोकतांत्रिक संस्थाओं का हो रहा है। लेकिन एक ऐसी दौड़ शुरू हो चुकी है कि कोई अंत नहीं है।
हम्म।
हम उम्मीद कर सकते थे केंद्र सरकार से कि वो इसको रोकने का इनिशिएटिव लेगी, इन संस्थाओं की सैंक्टिटी को सुनिश्चित करेगी।
हम्म।
लेकिन हम पिछले पाँच साल में देखते हैं कि जितना रैम्पेंट दुरुपयोग हुआ है बड़ी संस्थाओं का, चाहे वो कोर्ट हो, चाहे सीबीआई हो, चाहे रिजर्व बैंक हो,
आरबीआई
चुनाव आयोग।
चाहे चुनाव आयोग हो, तो अब उस क्रेडिबिलिटी को रिस्टोर करने के लिए सचमुच कुछ बड़ा करना पड़ेगा।
चुनाव आयोग।
वो बड़ा क्या होगा किसी को पता नहीं है
वो कहीं नहीं है अभी। हम्म। और अब हमारे श्रोताओं के लिए एक ज़रूरी सूचना। यदि आप हमारा पॉडकास्ट किसी थर्ड पार्टी ऐप मसलन गूगल पॉडकास्ट कास्ट बॉक्स स्टिचर आदि के ज़रिए सुनते हैं तो एक बार हमारी वेबसाइट www.newslaundry.com पर ज़रूर जाएँ। यहाँ आपको हमारे दूसरे पॉडकास्ट भी सुनने को मिलेंगे, मसलन reporters without order awful and awesome. इस तरह के तमाम पॉडकास्ट, वीडियो और तमाम खबरें आपको हमारी वेबसाइट पर मिलेंगी। तो एक बार यहाँ जाकर पॉडकास्ट सुनें। धन्यवाद। तो अगले विषय पर आते हैं हम लोग, जो कि नितिन गडकरी से जुड़ा मामला है। राहुल गांधी और नितिन गडकरी के बीच में एक कहा सुनी हुई पिछले हफ्ते। नितिन गडकरी ने दो तीन बयान दिए जो कि जिसके बहुत राजनीतिक मायने निकाले जा रहे हैं, बहुत सारी बातें कही जा रही हैं। उसमें उनका ये कहना कि झूठे वादे करने नहीं करने चाहिए वरना जनता पीटती भी है, और इसी तरह के और दो तीन। और पहली बात, मज़ेदार बात ये रही इस पूरे उसमें कि पहला बयान उनका जब आया था तो उसमें उन्होंने एक स्पष्टीकरण भी दिया था। उसके बाद के दोनों बयानों में नितिन गडकरी ने कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया अपनी तरफ से। तो ये कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं वो अपनी एक पॉलिटिकल फील्डिंग कर रहे हैं या अपने को एक स्वीकार्य उसके तौर पर 2019 के बाद कोई ऐसी परिस्थिति बनती है जिसमें एक कमज़ोर सरकार बनती है या फिर बहुमत नहीं भारतीय जनता पार्टी को मिलता, तो एक अपनी उस तरह की वो कर रहे हैं, पोजिशनिंग कर रहे हैं नितिन गडकरी। उसको लपकते हुए राहुल गांधी ने अचानक से उनको कह दिया कि अकेले पूरी भारतीय जनता पार्टी में आप ही हैं दिलवाले और ये यू हैव ओनली गट। तो राहुल गांधी ने पिछले मतलब आ, मैं कहूँगा गुजरात और कर्नाटक, फिर ये पांचों राज्यों के चुनाव में एक बड़ी पॉजिटिव टाइप कैंपेन और छवि बनाने का काम किया और बड़ी परिपक्वता का प्रदर्शन किया। और अचानक से इस पूरे मामले को देखते हुए जिस तरह से जवाब आपस में उनकी कहा सुनी हुई, उसको लगे जैसे ट्रोल की भूमिका में आ गए। और ये काम दिव्या स्पंदना या कोई आईटी सेल वाला अमित मालवीय टाइप आदमी करता तो ठीक रहता। उनके पर्सनल हैंडल से ये कहना थोड़ा अजीब सा लगा कि राहुल गांधी खुद ही कहीं मतलब इस पूरी बहस में डिरेल हो गए हैं। ये कहना कि एक केंद्रीय मंत्री और आप एक सबसे बड़ी पार्टी, दूसरी विपक्षी या देश की सबसे बड़ी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं कि आप ही के अंदर गडकरी जी पूरी भारतीय जनता पार्टी में है, कलेजा है जो इस तरह ये सब।
तो ये तो ये तो ये तो राहुल को कहना ही चाहिए। अगर वो देख रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के भीतर अंतर्विरोध उभर रहे हैं, जो मोदी की अथॉरिटी है भारतीय जनता पार्टी के भीतर, जो एकाधिपत्य है, उसको कोई एक चुनौती दे रहा है।
हम्म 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 हम्म
एक कोई आदमी बीजेपी के भीतर से एक नैतिक आवाज़ के रूप में आ, उस मोदी की अथॉरिटी का जो पोल है उसका एंटी पोल के रूप में सामने आ रहा है।
हम्म हम्म।
तो ज़ाहिर सी बात है कि निश्चित तौर पे कांग्रेस इस अंतर्विरोध को और बढ़ाना चाहेगी और चौड़ा करना चाहेगी, लेकिन ये जो इस राहुल गांधी ने जो सीधे सीधे अगर वो गडकरी को कोट करते कि गडकरी ऐसा कह रहे हैं और इसको प्रोपेगेट करते तो ये सही था, लेकिन उन्होंने ये जो कहा कि आप ही अकेली, आप ही में अकेला दम है जो ऐसी कर, बात कर सकते हैं, और फिर गडकरी ने कहा कि मुझे आपसे सलाह लेने की ज़रूरत नहीं है, तो ये स्ट्रेटजी के तौर पे मैं एक कहूँगा कि मिसकैलकुलेशन जैसा कहूँगा मैं कि गडकरी को तो गडकरी ये दिखाना चाहते हैं कि वो किसी कांग्रेस के असर में या राहुल गांधी के कहे से या उनको लाभ पहुंचाने के लिए ऐसा नहीं कर रहे हैं, वो खुद की अपनी पॉलिटिक्स के तहत ऐसा कर रहे हैं।
उनकी अपनी पॉलिटिक्स के लिए वो फ़ायदेमंद है। हम्म हम्म हम्म। नहीं कर रहे हम्म हम्म।
तो ये ये एक तरह का स्ट्रेटजिक चूक जैसा है।
चूक हो गई।
अगर राहुल गांधी कुछ ना बोलते, चुपचाप उसको दूसरे जगहों पे कोट करते, ऐसा देखिए वहां हो रहा है, तो वो फायदे में रहते।
हाँ। हाँ कि ऐसा देखिए वहाँ पे चल रहा है। हम्म हम्म।
लेकिन इससे कोई वो रुकने वाला नहीं है।
हाँ।
जो कुछ गडकरी कर रहे हैं वो बहुत सुचिंतित ढंग से कर रहे हैं और मेरा अपना मानना है कि वो आरएसएस की तरफ से ऐसा कर रहे हैं और आरएसएस चाहता है कि मोदी का एक विकल्प।
हम्म। बाई बाइपोलर बना रहे बीजेपी के अंदर।
बाइपोलर अब तक तो नहीं था, लेकिन 2019 के जब चुनाव होने जा रहे हैं और उसके बाद की जो अनिश्चित स्थितियां हैं, अभी तक किसी एक पार्टी को बहुमत मिलता नहीं दिख रहा है, बीजेपी की पुरानी स्थिति नहीं है, एंटी इनकम्बेंसी का बड़ा भयानक डर है।
हम्म।
ऐसे में आरएसएस चाहता है कि एक कोई मोदी का विकल्प हो। मोदी के विफल हो जाने के बाद, डिस्क्रेडिटेड हो जाने के बाद कोई एक ऐसा हो कि जिसको एक फेस ऑफ होप के रूप में प्रचारित किया जा सके।
बनाए रखा जाए।
तो इस रणनीति के तहत गडकरी ऐसा कर रहे हैं।
आनंद, आपको लगता है कि राहुल गांधी ने ये एक रणनीतिक चूक की है या ये गैर ज़रूरी बहस थी जिसमें पढ़कर एक पूरे डिस्कोर्स में ही
हाँ नहीं आरएसएस का वो टू पावर सेंटर जो एक विकल्प रखने का वो वो तो एक आम धारणा है ही वो एक काम कर रहा होगा।
हम्म
दूसरा है कि गडकरी के साथ जो कमज़ोर बिंदु है कि वो कोई मास लीडर नहीं है।
हम्म
वो विकल्प के तौर पे वो कितने असरदार हैं उस पर भी आ, हाँ वो मोदी जैसे मास लीडर नहीं है।
प्रश्न है।
लेकिन एक है कि और उन पर भ्रष्टाचार का धब्बा भी है पृथ्वी जो मनी इस, इसके उस पूर्ति।
पूर्ति।
तो उसमें ये है कि एक ये भी थियरी चल रही है कि वो भविष्य के अगर कांग्रेस के नेतृत्व में कोई सरकार बनती है तो उसमें भी अपनी सुविधा तल, तलाश रहे हैं। लेकिन इस नोक झोंक के बाद वो भी थियरी गलत साबित होती है।
गलत हो जाएगा।
हालाँकि ये हो सकता है कि सिर्फ़ प्रदर्शन हो अंदर कुछ और हो तो सब अटकलबाजी ही है हम लोग भी उसी में योगदान दे रहे हैं।
प्रदर्शन हो हाँ। हम्म हम्म। नहीं हम लोग कई बार पूरी जो ओपिनियन मेकिंग है
तो
नहीं नहीं, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता कि हम लोग किसी अटकलबाजी में योगदान दे रहे हैं।
नहीं ये नहीं ओपिनियन मेकिंग जो है journalism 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 का जो एक हिस्सा है ओपिनियन आप उसको अटकलबाजी कह के खारिज कर सकते पर ओपिनियन बहुत ज़रूरी हिस्सा है और उसमें लोग अपने अपने ही तमाम तरह के अनुमान डालते हैं।
तो मतलब मेरे कहने का मतलब इस इन सब चीज़ों का कोई प्रमाण नहीं है।
हाँ।
एक सिर्फ़ जो है स्पेकुलेट ही कर रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है।
हम्म।
और
संभावनाओं के तो बहुत सारे दरवाजे हैं।
हाँ तो ये इस क्योंकि मेरे पास इसका कोई प्रमाण नहीं है लेकिन तो तो नहीं
इससे अधिक आप कौन सा प्रमाण चाहते हैं? आपको क्या कोई लिख पढ़ के कागज़ पे देगा कि ऐसा घटित होने जा रहा है?
नहीं मैं मैं कह रहा हूँ कि इस इसका कोई एविडेंस नहीं है मेरे पास क्योंकि मैं पत्रकार पेशे से पत्रकार नहीं हूँ तो मैं इसलिए हाँ।
हाँ। जी। हाँ। तो मैं पेशे से पत्रकार रंजन जी को इस बहस में लाता हूँ। ये इस हाँ।
देखिए क्या है अतुल, इसमें बहुत मामला क्लियर है। पिछले कुछ दिनों में ना राहुल की गतिविधियाँ आप देखें और उनके कार्यकलाप देखें तो मुझे ये कहने में बिल्कुल संकोच नहीं है कि वो परिपक्व हुए हैं। हालाँकि जब आप खेलते हैं मैदान में तो एकाध गलतियाँ होती हैं। और आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी के जो अच्छी छवि के नेता हैं उन सबको वो टारगेट कर रहे हैं। वो मनोहर पर्रिकर के बीमार मनोहर पर्रिकर से मिलने जाते हैं और मिलने के आडवाणी से मिलते हैं, आडवाणी को भरी भरी सभा में उनको कुर्सी देते हैं, फिर पर्रिकर से मिलने के बाद उनकी पुरानी बातों को कोट करके भाषण देते हैं, बाद में चिट्ठी का आदान प्रदान होता है और ये भी कहते हैं कि पर्रिकर साहब आपकी लिखी हुई चिट्ठी मेरे तक आने से पहले मीडिया में लीक हो गई।
आडवाणी से मिलते हैं। हम्म, कुर्सी देते हैं। हम्म,
यानी कि वो ये बताना भी चाहते हैं कि चिट्ठी आपने लिखी तो मुझे थी, लेकिन आपने लीक करी है या आपके लोगों ने करी है।
लिखिए।
फिर उसके बाद जब गडकरी पे बात आती है तो ये तो तय है कि दो ध्रुव तो आज की तारीख में संघ चाह ही रहा है, क्योंकि रास्ता साफ दिख नहीं रहा है। जो हालात 2014 में थे वो हालात अब नहीं है। तो अगर वो लहर नहीं है और वो उस तरीके से मोदी वो करिश्मा नहीं कर पाए तो एक आदमी चाहिए होगा। और मैं यहाँ पे एक बात और कहना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस, ये दोनों की लीडरशिप में जो सरकार बनेगी वही सरकार चलेगी, क्योंकि इतिहास गवाह है कि इन दोनों पार्टियों ने समर्थन देकर किसी की सरकार बनाई है, वो वो चलाई नहीं है, चाहे वो बीजेपी ने किया हो या कांग्रेस ने किया हो।
चलाया नहीं है। हम्म। कांग्रेस ने।
तो अब देश की जनता को ये समझना चाहिए कि भाई हम किसके पक्ष में खड़े हों, समझदार लोग हैं। वैसी परिस्थिति में राहुल गांधी का ये कहना कि गडकरी में कुवत है, अच्छा कुवत तो संघ ने दे रखी है भाई, आप बयान ऐसे ऐसे दे रहे हैं तो वो तो आप इशारे पे दे रहे हैं, इसमें तो स्पष्ट है।
ठीक बात। हम्म।
और चूँकि एक छवि पूरे मंत्रिमंडल में आम छवि मतलब अगर जो लोग अंध विरोधी भी होंगे भारतीय जनता पार्टी के, उनके बीच में भी एक छवि बनी है कि इस पूरे मंत्रालय में कोई एक मंत्री काम कर रहा है तो वो गडकरी।
गडकरी काम करो।
तो ऐसी परिस्थिति में उधर संघ क्या कहता है कि भाई हम तो संगठन मंत्री देते हैं, हम संगठन मंत्री देते हैं, कोई दूसरी पार्टी मांगेगी तो हम संगठन मंत्री उसको भी दे देंगे।
हम्म।
भाई मोहन भागवत का ये बयान अपने आप में भविष्य की ओर इशारा करता है। और देखिए, हो सकता है कि मैं बहुत अर्ली कह रहा हूँ, लेकिन अगर भारतीय जनता पार्टी अपने ट्रैक से ज़्यादा डाइवर्ट होगी तो वो दिन दूर नहीं कि आने वाले दो चार पाँच सालों के अंदर संघ नहीं नहीं, कांग्रेस को खड़ा कर लेगा, क्या जाता है उसका?
कोई और पॉलिटिकल फ्रंट खड़ा करे।
उसको तो पॉलिटिकल फ्रंट खड़ा खड़ा करना है। अगर इसी के लोग उसके साथ चले जाएँगे तो उसको क्या, उसको तो अपने कैडर चेंज करने हैं और क्या करना है?
और आजकल तो ऐसे भी राहुल गांधी मंदिर मंदिर घूम रहे हैं।
तब तब राहुल गांधी को हाफ़ पैंट पहन के नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि <laughs> करना पड़ेगा।
नहीं, वो फुल पैंट पे तो पहले आ गए हैं ना, वो फुल पैंट पे आ चुके हैं,
और नहीं राहुल गांधी तो ऐसे ही मंदिर मंदिर घूम ही रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ।
वो घूम ही रहे। तो वो एक बड़ा ही एक अजीब सी परिस्थिति में देश है अभी और बहुत थोड़ा गम
एक और है कि जो अगर चुनाव के बाद अंक गणित में अगर अट, अटका भाजपा तो गडकरी ज़्यादा स्वीकार्य होंगे गठबंधन
बिल्कुल बिल्कुल।
यही तो
यही
पार्टियों को।
और और
तो यही आकलन यही है।
यही बात तो है।
पुरानी पुरानी बहस से उठा के बात मैं एक और कहता हूँ कि अगर अंक गणित में अटका तो जिस ममता को आप बजाए जा रहे हो ना कि भाई ये तो बहुत गलत है और आप आप लोकतंत्र की दुहाई दे रहे हो कि ममता के कृत्य पे, वही ममता सबसे पहले खड़ी दी नजर आएंगी आपके साथ।
हम्म।
बिल्कुल।
बयालीस सीट में से अगर पैंतीस सैंतीस लेके आएगी तो आप अटक रहे होंगे तो वो खड़ी हो जाएगी और गृहमंत्री बन जाएंगे देश की या उप प्रधानमंत्री बन जाएंगी।
ठीक बात।
तो यही तो यही विचारधाराओं का सारा झगड़ा, व्यक्तित्वों का सारा झगड़ा, अहंकार का सारा झगड़ा ये दिखाने के लिए है, ये फेक है, वरना असली मकसद सबका एनी हाउ
क्योंकि वो ये हमारे आपके लिए ना, ये देश के, देश की जनता के लिए है, दिखाने के लिए है, सत्ता है।
सत्ता है।
सत्ता पाना और सत्ता का वैसा ही दुरुपयोग करना है जिसके खिलाफ लड़के
हम्म।
मुझ, मुझे
आपने सत्ता हासिल की।
पाई है।
मुझे एक आ, मैं चूँकि किसी कार्यक्रम में हूँ तो इसलिए मैं अखबार का नाम कोट नहीं करूँगा, अगर आप कहेंगे तो मैं कोट भी कर दूँ, लेकिन एक अखबार ममता के इस पूरे प्रकरण पे लिखा, ये सत्याग्रह नहीं सत, सत्याग्रह।
हाँ। हाँ।
हाँ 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 हाँ।
तो ये बहुत, मुझे भी ये बहुत अपील किया कि ये सत्याग्रह है, सत्याग्रह नहीं होनी चाहिए।
हाँ तो यही मीडिया की भूमिका होनी चाहिए, लेकिन नहीं हो पा रही है, यही
बिल्कुल।
चलिए मुझे लगता है कि ये अच्छी बहस हुई इस वाली इस मुद्दे पर।
होनी चाहिए।
अगले जो हमारी आखिरी बहस है अन्ना हजारे को लेकर, उस पर मैं अनुरंजन जी से चाहूँगा कि अपनी पहली टिप्पणी दें। ये कहना केवल कि भारतीय जनता पार्टी ने मेरा इस्तेमाल कर लिया और ये बात आपको 2015 बीत गया, 16 बीत गया, 17 बीत गया, 18 बीत गया, 19 में याद आती है, इस बीच में आपको पूरे दौरान कभी याद नहीं आया या समझ में नहीं आई बात कि आपका इस्तेमाल भारतीय जनता पार्टी ने किया। ये अपने आप में ही कहता है कि आप वास्तव में बार बार भाजपा के साथ इशारे पर ही खेलते हैं और अगले दिन वहाँ पर मुख्यमंत्री महाराष्ट्र के पहुँच जाएं और आपको जूस पिलाएं। तो अन्ना हजारे की जो पूरी पॉलिटिक्स है उसको एक आदमी ने बहुत बहुत करीने से एक शब्द में संवारा था। कुमार केतकर जो कि आजकल कांग्रेस के सांसद हो गए लेकिन वो पत्रकार रहे हैं और अच्छे पत्रकार रहे हैं। उन्होंने कहा था एक नेटिव कनिंगनेस होती है जो एक कुछ जो गाँव गाँव के जो आदमी होते हैं गाँवी जो धूर्तता होती है उसके महारथी आदमी है ये। मतलब शहरों का तो आदमी बदनाम है कि बेईमान होता है चीटर होता है कुछ भी हो सकता है मतलब ये कुछ गंवई आदमी धूर्तता होती है उस मामले में अन्ना हजारे वो उसके महारथी हैं।
मतलब आप कह रहे हैं कि एड़ा बन के पेड़ा खाने वाला।
<laughs> तो नेटिव कनिंगनेस जो उनके अंदर का वो मामला है या पाँच साल तक ये बार बार खाली कोई आंदोलन कहीं कुछ नहीं पाँच साल बाद अचानक से आपको याद आता है और फिर पाँच पाँच मिनट में वो ख़त्म हो जाती है बात क्योंकि आपको जूस पिला दिया आके मुख्यमंत्री ने।
देखिए ऐसा है अन्ना के इस बयान के बाद मैं मुझे बहुत ताकत मिली है क्योंकि दो साल पहले कोई मान नहीं रहा था जब मेरी किताब आई मैंने उसमें स्पष्ट तौर पे लिखा है कि अन्ना उन्हीं के इशारे पे चल रहे थे।
कोई मान नहीं रहा था।
अन्ना की अपनी कोई सोच थी नहीं अपनी कोई समझ थी नहीं। और मैं ये बात अतुल पिछले पाँच साल से जब से उनका आंदोलन हुआ उसके तुरंत बाद से मतलब 2011 के बाद से ही पिछले सात आठ साल से मैं कह रहा हूँ कि अन्ना अपने इशारे पे अन्ना बेसिकली क्या है मैं उनको धूर्त नहीं कहूँगा मैं उनको मूर्ख कहता हूँ।
हम्म।
बेसिकली क्या है कि एक एक गाँव का आदमी सीधा होता है और सीधा से थोड़ा सा बाएँ जाएगा तो धूर्त होगा थोड़ा जाए दाएँ जाएगा तो वो सीधा के बाद वो मूर्ख हो जाता है। उसको लगता है कि वो धूर्त है लेकिन वो वो होता मूर्ख है।
होता मूर्ख है। <laughs>
तो अन्ना उस कैटेगरी में आते हैं मेरी नज़र में।
हम्म।
तो मैंने ये लिखा उस उस किताब में मैंने लिखा है कि अन्ना किस तरीके से इस्तेमाल हुए। अन्ना इस्तेमाल होता आज उनको अस्सी साल की उम्र में किसी बुज़ुर्ग को ये एहसास होता है तो चलिए कम से कम एहसास तो हो रहा है कि वो इस्तेमाल हो रहे हैं। और आप देखिए आप अन्ना के आंदोलन को देखिए देश में भाई हम लोगों ने जेपी का आंदोलन नहीं देखा। हमने किताबों में पढ़ा और हमने सुना अपने पूर्वजों से सुना अपने सीनियर से सुना।
हम्म। ठीक बात।
तो अब अन्ना का आंदोलन जब हुआ और उसमें उसका जब रोज़ रोज़ सुबह से शाम तक के आप गवाह होंगे तो आपको चीज़ें स्पष्ट दिखेंगी कि क्या हो रहा है। गडकरी का बयान देना गडकरी का उनके पक्ष में आना उसमें गडकरी पार्टी के मुखिया थे और खड़ा होना फिर आपका उससे अपने आप को अलग करना।
हम्म हम्म।
और बेसिकली उस समय अन्ना और पूरे उनके जो कारिंदे थे वो इस बात को लेकर के फैसला नहीं कर पा रहे थे कि उनको संघ के पक्ष में जाना है या कांग्रेस के साथ जाना है। क्योंकि एक बार तो स्थिति ये भी आ गई थी कि अंदर की टीम ने यह तय कर लिया था कि राहुल गांधी को अप्रोच किया करो किया गया था और राहुल गांधी को बुलाओ और उनसे अनशन तोड़वाओ और राहुल गांधी को हीरो बना दो।
जी।
मनमोहन सिंह को साइड कर दो राहुल गांधी को हीरो बना दो। ये सारी तैयारी हो चुकी थी। तो बेसिकली अगर आप अपनी बातें अब रखते समय अगर किसी पार्टी के मोहरे हो जाएँगे तो यही होगा। तो अन्ना को इस बात को समझने में धोखे मिलेंगे और वो अन, अन्ना को मिल रहे हैं।
इस तरह के धोखे मिलेंगे ही मिलेंगे। हम्म। हम्म।
तभी देखिए अभी क्या हुआ। अन, अच्छा बड़ा दिलचस्प पहलू। कांग्रेस के एक नेता अब तो खैर दिवंगत हो गए विलास राव देशमुख जिन पे करप्शन के इतने बड़े चार्जेस थे।
हम्म। वो उनके बहुत करीबी थे।
करीबी नहीं उन्होंने अनशन तोड़वाया ना।
हम्म।
अब अनशन तोड़वाने के लिए विलास राव देशमुख को आपने चुना कि भाई मैं उनके हाथों तो बेसिकली क्या है कि अन्ना महाराष्ट्र से बाहर भी नहीं निकल पाते। वो कोशिश करते हैं, आंदोलन उनका देश का हुआ, लेकिन वो महाराष्ट्र के नेताओं से बाहर नहीं निकल पाते, चाहे वो गडकरी हों, चाहे देशमुख हों या फडणवीस हों, चाहे <clears throat> बाबा रहे हों।
चाहे वो बाबा हों एक चाहे वो बाबा रहे हों वहाँ के।
तो ये पूरी उनकी राजनीति ना वो एक उसी इर्द गिर्द में घूमती है। हालांकि अन्ना ने महाराष्ट्र में काम अच्छे किए, एक जागरूक नागरिक के तौर पर उन्होंने अच्छे काम किए, लेकिन जब जैसी देश की बात आती है तो वहाँ आप फेल हो जाते हैं।
हम्म। वो शायद उतना वर्ल्ड व्यू भी नहीं है उतना एक्सपोजर भी नहीं है ये प्रतिभा का भी मामला है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अनिल जी आपको क्या लगता है अन्ना के इस बयान को केवल मेरा ये मानना है कि अभी भी अन्ना बीजेपी के हाथ में ही खेल रहे हैं इस लिहाज से मैं इस
देखिए <clears throat> मुझे लगता है कि अन्ना किसी के हाथ में नहीं खेल रहे हैं। मुझे अन्ना का संकट ये लगता है कि अन्ना को जब अटेंशन मिलने लगता है, अन्ना को जब चर्चा मिलने लगती है, अन्ना को जब प्रचार मिलने लगता है, तो वो गड़बड़ा जाते हैं, उनको समझ में नहीं आता कि वो क्या करें।
हम्म।
और उनके लिए किसी राजनीतिक लक्ष्य से ज़्यादा इस देश में लोकपाल आए ना आए, भ्रष्टाचार रहे ना रहे, इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण उनका अपना अहंकार है, उनका अपना लाइमलाइट में रहना है, उनका उनको महत्व मिलना है।
चर्चा में रहना।
अगर उनको विलासराव देशमुख जैसा भ्रष्ट आदमी भी, जैसा कि अनुरंजन जी कह रहे हैं, महत्व दे तो वो उनको मंजूर है। तो उनके लिए अपना ईगो, खुद को सामने रखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जब सचमुच उनको बहुत ज़्यादा अटेंशन मिलने लगता है तो वो गड़बड़ा जाते हैं। लेकिन जो सचमुच के प्रश्न हैं, जहां अन्ना हजारे को बोलना चाहिए था, वो चुप रहते हैं, डेलिबरेटली चुप रहते हैं, नहीं बोलते हैं। जैसे मैंने शायद कर्मा मैगजीन में पढ़ा कि जिस गेस्ट हाउस में जस्टिस लोया की डेथ हुई, वहीं अन्ना भी ठहरे हुए थे किसी कमरे में, और उस रात भी वो वहीं थे।
हम्म।
लेकिन आज तक अन्ना हजारे ने कहीं जिक्र नहीं किया है, इतने बड़े मसले पे कहीं नाम नहीं लिया है। तो और दूसरा आप देखें कि अन्ना के लिए अपनी अथॉरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे वो अपने गांव में रालेगण सिद्धि में जुआ खेलने वालों को, शराब पीने वालों को खंभे से बांध के पिटवाते हैं, पिटाई करवाते हैं, उनको मुंडन करवाते हैं, उनको चप्पल से पिटवाते हैं।
हम्म। सार्वजनिक पिटवाई करवाते हैं। मतलब सारे स, जो मध्यकालीन सजाएँ तय कर दी गई हैं।
बिल्कुल, तो वो अन्ना एक तरह से लोकल सामंत जैसे हैं। जो लोग उनमें गांधी और जयप्रकाश की छवि देखते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ये दिखाता है कि इस समय देश में राजनीतिक नेतृत्व का घनघोर अभाव है। जनता जिन मुद्दों पे लोगों को लड़ते हुए, आंदोलन होते हुए देखना चाह रही है, उसके वास्तविक लोग नहीं हैं।
हम्म।
ऐसे में अन्ना ही सही, लेकिन अन्ना को जब भी ज़्यादा अटेंशन मिलता है, वो वैसी हरकतें करने लगते हैं जिनको मूर्खतापूर्ण हरकतें करने लगते हैं।
संभाल नहीं पाते हैं। हाँ।
मैंने तो किताब में ये भी लिखा है अतुल कि अगर अन्ना बाबू किशन राव हजारे के नाम से अगर आंदोलन करते ना तो सक्सेस नहीं होता।
हम्म।
क्या है कि कई बार चीज़ें ना, बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं। अन्ना, अरे पता चला कि पता नहीं क्या हो गया,
कल्ट कल्ट फिगर
हाँ, इमेज इमेज का भी
इमेज
बना दे
मामला है,
इमेज एक बना।
इमेजरी अब।
इमेज का भी मामला।
अब वो आप अब आप सोचो ना कि बाबू किशन राव हजारे आंदोलन कर रहे हैं, क्या इम्पैक्ट देता है। तो शब्दों का, नाम का, व्यवहार का, तरीकों का बहुत असर पड़ता है।
ठीक बात है। आनंद आपको इस अन्ना के बयान से क्या लगा?
अन्ना के बयानों को कितनी गंभीरता से लिया जाए मुझे नहीं पता। लेकिन तो लेकिन दूसरी दूसरी बात ये सही है इनकी कि उनको है कि अहम की संतुष्टि और जूस कोई शक्तिशाली आदमी
<laughs> तो उनको खारिज कर दिया जाए? भाई उन्होंने देश में सरकार बदलवा दी। पिला दे।
हाँ।
उनको पिला दे ये ये बहुत ज़रूरी है एक फेस सेविंग एक्सरसाइज के अंत में। अंत में कोई प्रभावशाली पद पर आसीन कोई व्यक्ति जूस पर आए तभी तो वो अनशन तोड़ने के की कोई वजह पता चलेगी कि भाई इसलिए तो।
हाँ।
एक बात है। दूसरी बात है कि जो शहरी मध्य वर्ग महाराष्ट्र से बाहर जो है वो एक शहरी मध्य वर्ग जो कि एक अपनी राजनीतिक ज़मीन तलाश रहा था क्योंकि वो पूरी तरह से वो इरेली अप्रासंगिक टाइप का हो गया था।
हम्म। हम्म।
मतलब वो अप्रासंगिक था उसको लगता था कि भारत में सरकारें बनती हैं रूरल वोट से ये से। तो वो एक शहरी मध्य वर्ग की की एक तरह से मासूमियत का आ, का की उपज थे।
हाँ। प्रदर्शन था।
वो शहरी मध्य वर्ग चार पाँच सालों में बहुत कुछ पर, परिपक्व हो गया है राजनीतिक तौर पे और उसने उसको उन्हें उस पद से बर्खास्त कर दिया है।
इतना ही परिपक्व हुआ है कि वो ट्विटर पे जाके गरियाने लगता है जैसे कोई कुछ कहता है इनके खिलाफ वो लगता है गरियाने और झुंड बना के गाली देता है।
तो मतलब परिपक्व मतलब दूसरी बात है कि वो अन्ना जो है वीकेंड क्रांतिकारियों की उपज थे।
<laughs> ये क्या इसको थोड़ा
तो जो जो
नहीं
सा एक्सप्लेन किया जाए।
मतलब मतलब कि और वो जैसे कि शनिवार और रविवार को मैकडोनल्ड नहीं जाके चलो रामलीला ग्राउंड।
ये ये और और ये अच्छा अच्छी टर्मिनोलॉजी है इसको इसका इस्तेमाल होना चाहिए।
थोड़ा कुछ एक नया तो वीकेंड क्रांतिकारियों की उपज थे ना तो वो अन्ना। तो वो लेकिन क्रांतिकारी जो क्रांति है उसको असरदार होने के लिए सीन चेंज होने चाहिए।
हम्म।
अन्ना की क्रांति में कोई सीन चेंज हुआ नहीं।
एक ही पटकथा एक ही दृश्य है जो एक ही मंच पे चल रहा है।
<laughs> तो तो हाँ तो वो है।
हम्म।
बार बार वही रिपीट हो रहा है।
हाँ तो वो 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 कई चीज़ें हैं और
हम्म। अनिल आपको कुछ और कहना है इस पर?
आ, नहीं नहीं ये बहुत दिलचस्प है कि हमारे यहाँ जो बड़ा पॉलिटिकल वैक्यूम है बड़ा राजनीतिक शून्य है उनको भरने वाली जो शक्तियाँ हैं वो अपने निहित स्वार्थों के खेल में लगी हुई हैं।
हम्म। हम्म।
यही कारण है कि अन्ना हजारे जैसे नॉन पॉलिटिकल कम समझदारी वाले लोग लेकिन एक नैतिक मुद्रा वाले अन्ना की एक नैतिक मुद्रा तो है ही है।
हम्म। हम्म हम्म।
एक नैतिक मुद्रा वाले लोगों को ये स्पेस मिलता है कि वो अपने पीछे इतनी तादाद में लोगों को खींचें क्रेडिबिलिटी पाएँ फिर उसके आगे न देख पाएँ जो उनकी दृष्टिहीनता है उसके कारण फिर वो डिस्क्रेडिटेड हों फिर आलोचना झेलें फिर हास्य के पात्र बने।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये जो प्रोसेस है पूरा अन्ना के बनने का और अब हास्यास्पद हो जाने का ये बताता है कि इस स्पेस को सही राजनीतिक शक्तियों द्वारा भरा जाना चाहिए ताकि ये जो चर्निंग है या किसी पॉलिटिकल चेंज का रूप ले सके। जनता का ये जो बेचैनी है एक सही नायक को पाने की, वो किसी नतीजे तक पहुँच सके। मुझे लगता है कि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
ठीक बात है। अनुरंजन जी कुछ और आपका इस बारे में?
देखिए क्या है, अन्ना पे तो बिल्कुल अनिल जी सही बात कह रहे हैं और उन्होंने आनंद जी ने बहुत अच्छा एक टर्म यूज़ किया, वीकेंड क्रांतिकारी।
क्रांतिकारी।
<laughs> तो आगे से हम लोग इस इस शब्द का इस्तेमाल करें क्योंकि बहुत अच्छी बात है ये। और इसमें क्या है कि अन्ना, मैं बार बार कहता हूँ और मैं आप लोगों के माध्यम से फिर एक बार कहता हूँ कि जो लोग अन्ना को और समझना चाहते हैं ना, थोड़ा एक बार रामलीला मैदान देख लें, उसको पढ़ लें तो वो उससे स्पष्ट हो जाएगा कि कि उसमें अन्ना किस कोटरी में खड़े हैं।
तो इस इस हफ़्ते का आपका रिकमेंडेशन हम वही डालते हैं रामलीला मैदान।
अच्छा ये तो देखिए मैं तो सोच के कोई और किताब आया था कि रिकमेंड करूँगा, लेकिन लेकिन
ये रिकमेंडेशन तो क्योंकि अच्छा तो वो तो एक से ज़्यादा भी हो सकता है।
नहीं नहीं, एक से ज़्यादा की
एक से ज़्यादा भी हो सकता
तो लेकिन अब आप मेरी ही किताब कहेंगे रामलीला मैदान पढ़ने के लिए तो मैं मना तो करूँगा नहीं।
आज़ादी है, एक से ज़्यादा। हाँ हाँ तो एक दूसरा भी लगे हाथ कर
<laughs> तो
हाँ।
दीजिए।
तो मैं मैं सोच के आया था कि मैं एक बार कहूँगा कि आ, कि अनिल जी की किताब नहीं नहीं अब
नहीं नहीं नहीं, साम, सामने बैठे हुए लोगों
आप सा...
इसलिए मैं नहीं कहूँगा इसलिए मैं नहीं कहूँगा चूँकि आप मैं सोच के आया था कि मैं मुझे नहीं मालूम था कि अनिल जी इसमें आने वाले हैं तो
के लिए। <laughs>
हाँ इनको नहीं बताया गया था।
मैं सोच के मैं सोच के आया था कि मैं बोलूँगा कि वह भी कोई देश है महाराज एक बार पढ़ें। एक और किताब है जो इन दिनों मैं देख रहा हूँ जोसेफ मर्फी की एक बुक है the power of subconscious mind.
हाँ।
बहुत अच्छी लिखी है 1963 में लिखी है उन्होंने किताब। हालाँकि मुझे अब मिली पढ़ने को और वो मुझे मेरे बेटे के द्वारा मिली, वो पढ़ के उसने मुझे दी कि इसको पढ़ो, तो मुझे बहुत अच्छी किताब लगी।
हम्म। हम्म हम्म।
और उस किताब में ये ये बताया गया है कि आप बार बार जो चीज़ सोचते हो अपने सबकॉन्शियस माइंड में, उस वैसे ही आप होते जाते हो, वैसे ही आपके जीवन में घटित होने लगती है बातें, तो इसलिए बी पॉजिटिव।
रिकमेंडेशन की बात हम शुरू करते हैं तो अनुरंजन जी का तो रिकमेंडेशन आ ही गया है। आनंद आपका रिकमेंडेशन इस हफ़्ते के लिए?
इस सप्ताह ये कमलनाथ जी ने सत्तर प्रतिशत आरक्षण जो स्थानीय वर्कफोर्स है मध्य प्रदेश में उसको दिया।
हम्म।
इससे पहले विजय हाँ स्थानीय विजय रूपानी ने भी अस्सी प्रतिशत गुजरातियों को देने का किया।
स्थानीय लोगों को। हम्म।
तो आ, इनकी अपनी अपनी राजनीतिक मजबूरियाँ हैं और कुछ हद तक वो भी मांग जायज़ है। मैं उसे पूरी तरह खारिज नहीं कर रहा। लेकिन आर्थिक तौर पे जो इंटरनल माइग्रेशन है भारत के बारे में एक गलत तस्वीर है कि यहाँ बहुत ज़्यादा है। जो अभी 80 देशों का सर्वे आया था तो मैगी वोल्टर और जेम्स टिल की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की एक पेपर है, मैं मैं उसको रिकमेंड कर रहा हूँ। उसमें 80 देशों की, के सर्वे में भारत को सबसे नीचे पायदान पे रखा गया, जहाँ सबसे कम आंतरिक पलायन है तीस प्रतिशत ही है मात्र भारत में मतलब जो अपने जन्म के स्थान पे नहीं रह रहे हैं और उसमें दो तिहाई है अंतर्राज्यीय।
माइग्रेशन है।
दो तो चाइना जहाँ की होको एक प्रणाली है जो कि इंटरनल माइग्रेशन को ख़त्म करती है कहती है नहीं वो भी भारत से ऊपर ही है वहाँ। तो भारत जैसे देश में इसका आर्थिक जो एक तर्क है कि काम से लोगों को जोड़ो। जैसे कि अब दिल्ली में माइग्रे माइग्रेंट लेबर नहीं आएँगे तो बहुत कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन वर्क यहाँ के लोग नहीं प्रीफर करते, लेकिन वहाँ का लेबर करता है।
रुक जाएगा। हम्म।
तो वर्क से जॉब जॉब सीकर जोड़ना। दूसरी बात है कि जो इंटरनल माइग्रेशन में ज़्यादा हैं वो महिलाएँ जो शादी के बाद दूसरी जगह गई तो उनके वर्क अपॉर्चुनिटीज़ को ख़त्म करना ये भी है। तो उसका आर्थिक विश्लेषण उन लोगों ने किया है, मैं वही रिकमेंड करूँगा। दूसरा, चूँकि अन्ना की बात थी तो इस बार मिंट में मनु जोसेफ ने इस पे लिखा है कि क्यों अन्ना इस की जो तथाकथित क्रांति है इस बार टे, टेलीवाइज्ड क्यों नहीं हुई, तो उस पर मनु जोसेफ ने मिंट में लिखा।
हम्म। हम्म। मुझे लग रहा है ये इंटरेस्टिंग है क्योंकि मीडिया के ऊपर भी कमेंट्री ज़रूर अन्ना का जब भी ज़िक्र हो तो मीडिया के भूमिका पर एक कमेंट्री ज़रूर बनती है क्योंकि अन्ना एक एक लिहाज से मीडिया का भी क्रिएशन है पूरे उसमें चौबीस घंटे।
उसमें उसमें क्या है ना तुल, मैं मैं कहता हूँ कि बेसिकली क्या था ना, जिस दौर में अन्ना आए, अन्ना का आंदोलन हुआ और मीडिया जिस दौर में, जो उस दौर में मीडिया अपनी क्रेडिबिलिटी से सबसे ज़्यादा जूझ रहा था, तो खबरों में लौटने के लिए राडिया टेप्स के बाद और राडिया टेप्स के अलावा इधर चल रहा था नाग सांप बिच्छू, इधर राडिया टेप, तो तो उसको अचानक से क्रांति में उसको नजर आया कि हम अपने विश्वसनीयता पर लौट सकते हैं, तो इसलिए वो एक क्रिएशन हो गया।
राडिया टेप वाला। हम्म। अचानक से उसको क्रांति करने का मौका मिल गया। चौबीस घंटे चलाने लगा वो।
चौबीस घंटे।
अनिल जी आपका रिकमेंडेशन क्या होगा?
मैं रिकमेंड करूँगा कि इस समय चूँकि माघ का मेला चल रहा है, कुंभ का मेला चल रहा है, तो इस समय अमावसा का मेला पढ़ा जाना चाहिए।
कुंभ।
कैलाश गौतम की कविता है, भोजपुरी की कविता है अमावसा का मेला।
अमावसा का मेला।
तो अद्भुत हाँ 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 एहू हाथे झोरा वहू हाथे झोरा।
झोरा उठा के एहू हाथे झोरा वो हाथे झोरा।
तो एक जो गंवई धज का मेला है उसकी जितनी छवियां और गांव के भीतर के जितने समीकरण, संबंध, आर्थिकी, वो सब एक कविता में समाये हुए हैं, कैलाश गौतम की कविता।
हम्म।
तो इस समय मैं रेकमेंड करूंगा कि लोग उसको नेट से खोज के या कहीं भी प्रिंट में मिले पढ़ें। एक मेरा रिकमेंडेशन ये है।
हम्म।
और दूसरा मैं रेकमेंड करता हूँ कि अभी अरुंधति राय के नॉवेल का अटमोस्ट मिनिस्ट्री ऑफ हैप्पीनेस का हिंदी में अनुवाद आया है, अपार खुशी का घराना।
हम्म।
हालांकि कुछ लोगों ने कहा कि अपार पढ़ के उनका कपार दुखने लगा, लेकिन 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 मैं इसलिए मैं उस मैं मैं उस उपन्यास का बहुत फ़ैन नहीं हूँ, लेकिन उस उपन्यास में इस समय भारत में जितने तरह की पॉलिटिकल स्ट्रीम्स हैं, जितने तरह के सामाजिक आंदोलन चल रहे हैं, चाहे वो थर्ड जेंडर के हों, चाहे गे के हों, लेस्बियन के हों, फेमिनिज्म के जो नए नए वो रूप सामने आ रहे हैं, वो सारी धाराएँ एक जगह दिखाई देती हैं।
कपार दुखने लगा। हम्म।
जिस तरह से हम अपने वक्त की प्रमुख चीज़ों को newslaundry की चर्चा में लाने की कोशिश करते हैं, वो सारी धाराएँ एक बड़े प्लेटफॉर्म पर उस उपन्यास में दिखाई देती हैं। तो मैं रेकमेंड करता हूं कि अपने समय को समझने के लिए एक ज़रूरी किताब है, उसको पढ़ा जाना चाहिए।
ट्रांसलेशन कैसा है अनिल जी इस किताब का हिंदी वाला संस्करण का?
ट्रांसलेशन हिंदी में देखिए, ट्रांसलेशन की स्थिति बड़ी ख़राब है, क्योंकि ज़्यादातर जो ट्रांसलेशन है बड़ा अगंभीर है और वो मूल के प्रति अरुचि पैदा करता है, सुगम नहीं है और बड़ा लापरवाही से किया गया ज़्यादातर ट्रांसलेशन है।
हाँ सुगम नहीं है, अग्राह्य नहीं है।
ऐसे में मंगलेश का अनुवाद अच्छा अनुवाद है, मंगलेश डबराल जी का अनुवाद, और उम्मीद पैदा करता है कि आने वाले दिनों में अगर इसको मानक माना जाए तो और अच्छे अनुवाद सामने आएंगे।
अच्छा। मेरा एकमात्र रिकमेंडेशन है इस हफ्ते वही लेख मार्कंडेय काटजू का, जो कि चर्चा में आने से रह गया या बहस में नहीं आ पाया। उनका जो पत्र था जो इंडिका news में डॉट कॉम में छपा है, उसको मैं रिकमेंड करूंगा। और इसके साथ ही अपनी चर्चा को आज समाप्त करने से पहले आप लोगों से फिर हम वही अपील करेंगे कि newslaundry को सब्सक्राइब करें या फिर किसी भी ऐसे मीडिया संस्थान को सब्सक्राइब करें जिसे आप पसंद करते हैं, क्योंकि आपके समर्थन से जो मीडिया खड़ा होगा वो आपकी बात ज़्यादा करेगा और किसी भी तरह के पॉलिटिक्स, किसी भी तरह के कॉरपोरेशन के दबाव से भी मुक्त रहेगा। आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
newslaundry के सभी पॉडकास्ट टिचर, आईट्यून्स और दूसरे पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध हैं। खबरों को विज्ञापन के दबाव से आज़ाद रखें, newslaundry को सब्सक्राइब करें।